यहां पर जो पाकिसन के जो हिंदू लोग है वो इंगेजमेंट याने के सगाई कैसे करते हैं तो अब यह इन से पूछ लेते हैं कि आपको कैसा लग रहा है बहुत अच्छा है अले देखो भी बहुत अच्छा खुशी हो रही है यह जो है वेलकम बैक तू माइड न्यूग लोग तो दोस्तों इस वक्त में मौजूद हूँ रहीम्यार खान एक छोटा सा मांगड जिसका नाम है तो वहां पर बेसिकली मेरे नाना वाले और मामा वाले बैठे हुए हैं तो यानिक मेरे नानी वाले और मेरे मामा वालों को घ दिखाऊंगा कि यहां पर जो पाकिसन के जो हिंदू लोग हैं वह इंगेजमेंट याने के सगाई कैसे करते हैं तो वह चीज़ें आपको दिखने वाली है इस व्लॉग के अंदर तो राइट नाव चलते हैं पीछे यह देखें यहां पर यह सभी गैस्ट आए हुए है यह देखें यह दिखें लुग के लिए अपर कैसे करते हैं तो यह देखें इस वाइपर मेला हैं यह आप देखें यह आप देखें और दोस्तों यहां पर इस बैग में यह लड़के का सामान है जो कि लड़की वालों की तरफ सी आता है जिसकी में बात कर रहा था तो यह वही सामान है इसके अंदर डिफरेंट टाइप के चीजें होती है जैसे के लड़के का सूट हो गया निके ड्रेस हो गई कपड़े हो ग होती है जिनको सिंगार के अच्छे से सजा के इनको बनाई जाती है लड़ी जिसके अंदर मार्चस की डबी होती है और मतलब बहुतारी चीजें होती है वह क्या क्या चीजें थे मुझे नहीं मालूम लेकिन बहुतारी चीजें होती है इसके अंदर बनाई जाती है और यहा सार बोलते हैं तो यह वो है कड़ाई के अंदर ठीक है बाकी यह सारे गैस्ट है यहां पर बैठे हुए जो कि आप देख सकते हैं और दोस्तों यह मेरे मामा जी के दो लड़के हैं जिनकी आज सगाई है और यह इस वक्त बावारामदे पीर के आस्थान पर अपनी सगाई की रसम को संपूर्ण कर रहे हैं और यह जो आप देख रहे हैं यह मीठी रोटी है जो घी शकर से बिने जाती है जिसे हम गुरोडी बोलते हैं उसका यानिका भोग लगा रहे हैं और फिर उसके बाद इस तरह से अपने दोनों आथम पानी लेकर उसको यानिके पीछे इस तरह से उचालते हैं और फिर उनके नाम का जाप करते हैं बाबा रामदे पीर के नाम का तो यह सगाई के रसम होती है वो इस तरह से कीजाती है और यह जो इनके हाथ में आप देख रहे हैं यह बेसिकली वही नारियल है जो लड़की वालों अच्छे तरिके से यह देखें तो यह निके आत्मी इस तरह से रखा होता है ठीक है और इसके बाद फिर जो है यहां से उठकर आगे बाहर निकलते हैं और जो सारे गेस्ट आए हुए थे उनसे बड़े लोग होते हैं इनके घर के यह उनसे जाकर पैर चुकर उनका अशिरव यह अपने बड़ों से मिलते हैं और उनका शिरवाद लेते हैं और फिर अपने दोस्तों सो भी मिलते हैं मुलाकात करते हैं ठीक है और एक दूसरे को फिर बदाई देते हैं तो इसी तरह से यह सारी रसमें फाइनल होती हैं और अभी एक और मेरे मामा जी की बेटे हैं उनक को चलकर अभी दिखाते हैं और अभी हम आज के हैं अपने दूसरे मामा जी के घर पे तो ये उनके बेटे हैं तो जो दो लड़के आपको दुखाए ये उनसे छोटे हैं तो इसलिए इनकी रसम अभी की जा रही है तो ये मेरे दूसरे मामा जी के बेटे हैं तो अभी उनके घर आएं और इनकी रसम भी होगी सारी तो यहां पर भी वही सेम रोटी बनी है मीठी रोटी ठीक है घी शक्कर की बनाई होती है यह रोटी और यहां पर भी इसी रोटी का ही भोक लगाया जाएगा और यह हैं जी हमारे दूले स जो के अभी आदे दूले बन चुके हैं और इनका नाम है दाने श्राम जाती week Ihnen जाती है और यह और पर थेल्य चार बार भाईया के हाथ को पीछे भाज लेता है और फिर माथा टेक के आशिरवाद लेता है बाबारमदेपीर का ठीकawn और इसके बाद घएस्ट ऐवे होते हैं वह फिर इनको हार भी पेहना कर पैसा का हर ऌता है जो इनके खास रिश्चे-दार होते हैं तो वह वाकर इनको हार भी पहनते हैं जिनका दिल चुक है और ऊसके बाद फिर लाल सिंसाब कई इनगाता थीजिव है वह सगाई हो चुकी है फिर यह सारी रसमे करने के बाद दूले अपक्ड़े हो जाते हैं फोट शूट के लिए सभी लोग आते हैं सबस्राइब नहीं इसाथ करते हैं को प्यार देते हैं उनको आशिरवाद देते हैं तो दुले साथ दूली रMP क episT सीदे खड़े हो जाते हैं वही नारियल दोनों आता होता है जो लड़की वालों के तरफ से आता है उसके जी ढोल बजटा है नगारे होते हैं और सबी लोग नाचते हैं घाते हैं बहुत खुशियां मनाते हैं तो कुछ इस तरह से पाकिसान के हिंदौ लोग अपनी सगाई करते हैं और की रस्मे जितने भी चीज़ें थी जो पॉसिवल हो सकी मैंने आपके साथ शेयर की और जितना म क26 डला शोला ऐुआpción कि ऑनने के टुआए पाल लिए आ भीुआ में सुझा भट थजब लिए गज हाँ तो दोस्तों इसके बाद अभी जो है मैं यह विलोग कंटिन्यू कर रहा हूं शाम के टाइम पर अभी अंधेरा हो चुका है तो पूरा दिन हमने जो है सगाई के रसम को इंज्वाय किया और सगाई के टाइम पर जो मतलग के रसम होती है कि देने डांस होता है वह सारी चीजते हमने उसको यनिके इंज्वाइक किया और फिर खाना पीनाबी होता है घर की सफाई करनी होते हैं तो सभी लोगों तो सब भी लोग ने मिलकर यह सारा काम किया और अभी इनको दुबारा से मैं रेडी करवाकर ऊपर लेकर आया हूँ चट के उपर कि आप लोगों को जो है इनसे में मिलूआ यहां पर रहें हमारे दोस्त आपका नाम सबसे चोटे और फिर उसे चोटे आप जो लुए जी मेरे एक्व मों के बेटे हैं और यह दूसरे मों की बेटी हैं तो यख बेसिकली बेसिकली पाकिसान के अदर रहते न तो वह व इत को UP हाफ बन च्प्राय की अब अगिक रहते YOUR ça अच्छा तो अभी यह इन से पूछ लेते हैं कि आपको कैसा लग रहा है बहुत अच्छा खुशी हो रही है और यह हमारे दोस्त आपको भी अच्छा लग रहा होगा डैफिनेटली यार जब इंगेजमेंट होती है मेरी इंगेजमेंट वही थी और पर शादी हुई तो वह क्यों선 यह हुँता है कि आपनी लाइफ एक और नहीं लाईफ यानिकास थार्ट करने जा रहे होती है कि अधि Vamos घूर मारी इस परइस्ट तो यह बहुट कई कंसे लगाउगा कैsels लगा लगा देखा भई तो हैं यह हमारे दोस्ति नियल्ट यह पताना चाह रहा था कई यह हमारे दोस्तें जिनके सगई वही तो क्याहरा निसे लोना चाहरा था और यार आप सारे काम क्या और ऑर बस एंजुएड कर रहे थे मतलब मैंने किया की प्रिक तो अच्छा लगा होगा अगर आपको अच्छा लगा है तो कानल इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें बाके मिलते हैं नेक्ट व्लोग में तब तक लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा द्वाम याद रखेगा थैंक यू तो अच्छा प्राचिंग लव्यू तेक्यर एंट बाइवा थैंक यू